तो आज मैं फिर से आप लोग के लिए एक MCQ सिरीज कर लेक्या हूं तेस्ट लेक्या हूं जो कि CCL के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और साथी साथ NTPC के लिए भी आपका यही वाला काम आने वाला है कुछ बाते मैं आपको बता देने चाहता हूं अगर NTPC का फर्म भर हैं तो फ्लीज ध्यान से इस विडियो को देखेगा और लास्ट देखेगा आपको बहुत कुछ आइडिया मिलेगा NTPC का ग्यारत तारिक को एक कॉलेज में दिया गया है इसका मतलब यह हुआ कि वह उम्र सीट वाला इग्जामिनेशन होने वाला है तो है तो सवारी 21 को मैं कहना चाहरा था 21 को तो 21 तारिक को यानि कि साइद आपके पास मतलब लगबग साथ दिन का समय है उम्र सीट एग्जामिनेशन होने वाला है इससे पहले उम्र सीट एग्जामिनेशन नहीं होता था क्योंकि एंटीपीसी में एक्प्रियेंस वाले केंड़ेट को बुलाया जाता था और इसमें बहुत ही कम बैच्चे पहुशते थे और उसक स्कूल में एक्जामिनेशन होने वाला है तो इस बार पैटन थोड़ा सा चेंज है लेकिन पहले की पैटन को देखते हुए आप अनलाइसिस लगा सकते हैं अगर आप कहेंगे तो मैं डिटेल वीडियो बना दूँगा कि कि इस टाइप को पूछे गया थे सिंपल सिंपल को पचास कोशन पूछे गया थे जो कि 100 नंबर के थे 100 मार्क्स के थे ठीक है एमसी क्यू टाइप का था और उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं था लेकिन इस बार क्या है इस बार आपका जो रिटेन टेस्ट है यानि कि फेज वन है उसमें 100 कोशन पूछे जाएंगे जो कि 100 नंबर का रहेगा और उसके लिए आपको जो टाइम दिया जाएगा वह दो घंटे का दिया जाएगा इसमें प्लस वन और माइनस 0.25 यानि कि अगर सही करते हैं तो एक नंबर आपको मिलेगा गलत करते हैं तो एक चौथाई नंबर आपका कट जाएगा इसके बाद फिर मैं एक अनुमानित कह सकता हूं ठीक है अनुमानित कैसे कह सकता हूं बहुत सारी जोंटी पीसों के वीडियो मैंने बनाया थे उसमें जो घ्यूस गया था जो कमेंट आया था उन सबको देखते वह में यह कह सकता हूं चुकि यह फ्रेसर का वैकेंसी है तो मान की चलिए कि 5000 हजार फॉर्म आया होगा अब आपको यह लग रहा होगा कि इतना ज्यादा फॉर्म कैसे आओगा यह पॉसिबल नहीं है तो देखे कोई भी कोल इंडिया का वैकेंसी देखिए ना बीसील का वैकेंसी देखिए बीसील में क्याता सरीफ ओबीसी केंडिट के लिए और पॉप आयते हैं तो आप सोच सकते हैं कि एंटी पीसी जिसमें ओबीसी के साथ अन्रिजर्फ सिट का कोटा है अन्रिजर्फ कभी ठीक ठाक सीठ है तेरा 14 सीट है वी से कैटेगरी का साथ तीन सीट है सेस्ट का भी सीट है तो इसमें आपका जाने का चांसें 5000 के आसपास है अगर आप चाहेंगे डीटेल में इस पर बना दूंगा फिलाल मैं आता हूं आपको अगर आप टेस्ट नहीं भी लेंगे तो आप खुद से सकते हैं या खुद से प्रैक्टिस कर सकते हैं चली मैं अपना पोर्टल खोल लेता हूं ब्लैक डैमंड वाला अप्लिकेशन का और कोई भी रेंडम टेस्ट सेलेक्ट कर लेता हूं पूँद सेलेक्ट करने के बाद यहां टेक्ट सेलेक्ट करता हूं होता ही फिसान के करके सेलेक्ट करते हूं और आगे बढ़ते हैं पहला पैलेक्ट सौर्स का हूई तो इसका जो सही एंसर है वो हो जाएगा 300 मिटर अब यहाँ पर आप गौर करेंगी जो कोस्टिन है वो आपका Central Electricity Authority Regulation 2010 से है इसमें जो चैप्टर नंबर 9 है जिसमें माइनिंग के बारे में दिया हुआ है कि माइस में Electrical Equipment का अलग से एक कानून होता है तो वो चैप्टर नंबर 9 आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आपको समय मिलेगा तो सीर 2010 का चैप्टर नंबर 9 पढ़ लिजेगा इसके लिए बेस टुपाई यही है कि एल सी काकू साब का एक किताब आता है Central अगर आप लेते तो नाइन चेप्टर अच्छे सब्ढ़ लेगा और पीछे में बहुत सारा कोश्चन दिया हुआ है कोई वन लाइनर दिया हुआ है कोई आपका वह सब चीज को पढ़ लेने से आपको एक अच्छा-गासा आइडिया मिलेगा तो यहां से आप इसको बात किया है यहां पर बोर्ड ऑफ माइनिंग एक्जामिनेशन या ऐसा कुछ नहीं लिखा है तो बोर्ड ऑफ मेंबर जैसे आप देखेंगे तो आपका दिमाग एक्टिव होना चाहिए आपको पता होना चाहिए कि कमीटी कहा जाता है जिसमें सेक्शन 12 वाला जो होता है और बोर्ड अफ मेंबर कहा गया है तो आप सींअमार से रिलेटेड है यानि को माइस एक्जामिनेशन से स्रेङा genome से और इसको बोर्ड ओन ही इक्जामिनेशन भी मानन के चलेंगे में एक्जामिनेशन में हो सकता ऐसा या convegan Ritamош और बोर्ड अप मेंबर का अगर कोई भी मेंबर है बोड़ आफ माइनिंग जामनेशन का वो रिजाइन मानना चाहता है तो किसको बोल के रिजाइन मारेगा को अगर कोई भी मेंबर रिजाइन मारेगा अगला कोशन है अगला गोशन है बोला गया है कि डेटोनेटर अगर आप ट्रांसपोर्ट कराते हैं तो उस कंडिशन में इसमें से कितना डेटोनेटर जाएगा अब देखिए NCL का जो question था उसमें एक था कि detonator में जो गाड़ी में explosive लेके जाते हैं उसमें explosive ऐसे लिखा जाता है इस explosive जो board होता है इसका size क्या होता है मतलब जो font होता है font size क्या होता है तो इसका 15 cm font size होता था यह आपको कहीं नहीं मिला था यह कहां पर मिला था यह explosive act में मिला था explosive act में मिला था साथ 1884 है तो explosive act 1884 आपको पढ़ना पढ़ जाएगा अब आप कहेंगे कि यह चीज हम इतना detail में कैसे पढ़ है अगर आप explosive act 1884 नहीं पढ़ सकते हैं तो कुछ selected portions उसका पढ़ लिजेगा कुछ selected main main point आप पढ़ लिजेग अगर वह भी दिमाग में आता है तो explosive act 1884 का कुछ mcq questions कर लिजेगा ठीक है वह भी नहीं होता है तो वन लाइनर पढ़ लिजेगा अगर वह भी नहीं होता है तो लसी काकु सहाब का एक ठो ब्लास्टिंग वाला किताब आता है उसका नाम है ब्लास्टिंग प्रैक्टिस ब लिजेए उसमें एक एक चीज़ को बताया है उसमें explosive act से लिए के सब कभर है जो माइनिंग में आपके लिए जरूरी होता ऐसे कोशन लोग छोड़ देते हैं ऐसे को आपको छोड़ना नहीं तो इसका एंसर हो जाएगा option number B यानि की 200 एक बार में एक ठो गाड़ी में 200 मतलब कि अंडर्गार्ण माइन जो आदमी काम करता है रोजे-रोजे हाजरी किसम बनाता है कौन खाता में बनाता है कौन रजिस्टर बनाता है फॉर्म इमें फॉर्म डी में तो इसका जो जो सही आंसर हो जाएगा option number D option number D माइन सुरूर में जो फॉर्म सदिये गया है जो कि कि आपका basically those are we evidence ने पढ़ाया है इसमें मैंने डी टेटेल बता है कि एक ठालेबर लौज़ कि अगला कोशन है कि एस पर द एंबी टीयार 1966 में माइन वोकेशनल ट्रेणिंग रूल 1966 में एवरी ट्रेणिंग सेंटर सेल वी अंडर चार्ज आफ एट लिस्ट ए होल टाइम और पार्ट टाइम डैस एज स्पेसफाई बाइद चीप इंस्पेक्टर मतलब बुला गया है कि बताइएगा एक अगर एक अग्ते और के सबसा वर को आपको पड़ता है मायन वोसी आपको बंदल खास कीतावच है लाइन i. lack लाइन बायओ लाइव द्यजें चेठ चिक उसके बादे देगा है और जो फॉम्स दिये गया मैंग वर्प को भी अच्छे बार पढ़ लीजियेगा ठिक और सेडूल और पर्म में अगर को डाटा आता है में अस混त को दाटा आता है कि जो सब चीजों पर फो जोर से नजर डालने का उसको बाल बार प्रक्रिस करने का तब जाकि यह होगा एंसर मतलबra कि MBTR में जो training center होता है training center में कम से कम एक फो आदमी आईसा होना चाहिए जो whole time या part time उसको नॉमिनेट किया जाए उसको रखा जाए ठीक है अगला question पर के अगला question है for deflaring area of gassy mines of two degree and three degree the amount cluster of light in addition to cap lamp of individual required to be provided हो ला गया है कि अगर आप deploring कर रहे हैं कोई gassy mines से यानि two degree three degree का माइन से है और वहां पर आप deploring कर रहे हैं ठीक है तो बोला गया है कि प्रकास तो हमको चाहिए लेकिन प्रकास का मात्रा कितना होना चाहिए मतलब उस जगह पे कितना light होना चाहिए एक cluster of ten to twelve cap lamp बतलब 10-12 cap lamp अगर एक साथ जलाते हैं तो जितना light प्रकासित होता है जितना light उस जगह पे होता है 10-12 cap lamp जलाने पे उतना light होना चाहिए एक cluster of 15 to 20 मतलब 15-20 light जलता है तो इतना होना चाहिए आड़ाइसो वाट का बलब आप चार और बलब है वह चार या चार से ज़्यादा अगर जलाते हैं तो इसका जो सही एंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका cluster of 15-20 cap lamp अगर आप 10-12 वाला दिमाग में रख रहे हैं तो 10-12 वाला जो है वो आफका soft saking में यहां पर आपको थोड़ा से confusion होता है साफ वाला यहां पर आप देख रहे हैं यानि टीपलरिंग एरिया में देख रहे हैं तो डीपलरिंग एरिया में पटिकुलरली 15 से 20 केपलेंग का जो प्रकास होता है उतना लाइट होना चाहिए ऐसा नियम बना हुआ है चलिए आते हैं अगला कोशिन पर डाते हैं इसका अंसर का बले सब क्लिक कर रहे हैं अगला कोशन है अगला कोशन है अगला कोशन है अभी थोड़ा सा पैटन चेंज हुआ है पहले क्या होता था अगर आप एजाम दिये होंगे तो CMR में जो ड्यूटीज रिस्पॉंसबिल्टीज है उससे थोड़ा सा निचोड के कोशन बनाया गया था क कुछ कुछ उसके बाद यही पैटन को फॉलो किया TCS क्योंकि TCS लिया था तो TCS ECL में कुछ इस टैप का कोशन पूछा उसके बाद जब अगला एक्जामिनेशन बोल लिया था उस अगला एक्जामिनेशन में इसी को थोड़ा सा और ट्विस्ट किया मतलब थोड़ा सो और लोड़ों की किसी तरीके से पूछे तो आपका अगर कॉंसेट क्लियर रहेगा तो सब कुछ क्लियर रहेगा तो बुला गया है अब ट्रेनिंग ऑफिसर का क्या ड्यूटी नहीं है नौट पार्ट ऑप ड्यूटी ठीक है जब कोशन पढ़िएगा तो ऐसा नहीं देखेगा पूरा कोशन को पढ़िएगा यही गलती बहुत ज्यादा लोग करते हैं इसको एकदम नहीं करना पेसेंस रखके पढ़ना है तो इसका जो सही एंसर हो जाएगा वह हो जाएगा एवरी ट्रेणिंग ऑफिसर सेल की पर रिकॉर्ड अफ दर वर्क यह तो होना जाए तो मैंटेन रिकॉर्ड अप दर सूपर विजन रिस्पेक्ट और प्रैक्टिकल ट्रेनिंग यह भी होना चाहिए तो कैरी आउट सेप्टी अवर्नेस केम यह थोड़ी काम है बोला कि यह तो बहुत है ट्रेनिंग ऑफिसर का क्या काम नहीं है एक कोर्डिंग टूए निग्टी परशालेंट ट्रेनिग इवन्टुए पर सचली होगी इसका सब्सक्रीन इसमें प्लान से जितने फी प्लान और से उसमें जो आरे फान्युम उस पे थोड़ा सा नजर डालिएगा ध्यान दिजेगा और जब भी आप प्लान सेक्षन पढ़ते हैं तो कोशिस किजिएगा कि उसके साथ जो एंगुलर एर और यह सब पॉइंट को भी अच्छे से क्लियर करने यह सब को चोड़े चोड़े फार्मूला होता है वह सब भी आप अच्छे से देख ले तो अगर उसमें से कुछ नहीं कर पा रहे हैं आपको दिक्कत फॉरत मरे क्लाश जॉइन कर लिजे को वीडियो लेक्ट्र पड़ा हुआ है आपके पास टाइम है आराम से कर सकते चलिए इसका एंसर हो जाएगा डॉस्ट प्लान कर में रखते हैं आप अगर लिख देगा नौट मोर देन और नौट लेज देन तो आप कंफ्यूज हो जाएंगी यह कौनसा वाला था तो यह चीज को भी आपको ध्यान रखना है ठ इसका जो सही एंसर हो जाएगा हो जाएगा 2000-1 नौट लेस देन 2000-1 ठीक है आते हैं इसका अगला कोशन है अगला कोशन है एडल्ट मीन्स एडल्ट मीन्स एपर्सन हुँ हैस कम्प्लीट एडल्ट का मतलब होता है एक आदमी जो कम्प्लीट कर चुका है क्या 18-year-of-age अगर बोलेंगे ट्रेनिंग करने के लिए कितना जरूरी होता है कम से कम 20 साल का उम्रज होता है वो जरूरी होता है manager बनने के लिए कितना साल का जरूरत होता है manager बनने के लिए 23 साल का जरूरत होता है manager का exam देने के लिए कितना जरूरत होता है manager का exam में बैटने के लिए आपको 20 साल का उमर चाहिए होता है यानि DGMS का कोई भी परिच्छा में आप 20 साल का उमर में बैट सकते हैं लेकिन मैनेजर का एक्जाम में भी 20 साल में बैट सकते हैं लेकिन आप उसको 23 साल होने के बाद ही यूटिलाइज कर सकते हैं इस तब चीजों को थोड़ा सा ध्यान से रखेगा मैटिकल हम देते जाएंगे अब इंजीनियर का एकिस साल हम लोग पढ़े थे कहीं नहीं पढ़े थे इकीस साल आपका एमेमार में बाई सब यह वजला का ब्रोजेशन में इंजीनियर का सर्वेयर का यह सब पूछेगा तो एकीस टीक नहीं मारना है 21 साल MMR यानि Metallic Ferrous Minds Regulation में है आप पढ़ क्या रहे हैं आप CMR पढ़ रहे हैं पढ़ रहे हैं इंजिनियर और सर्वेयर का ऐसा कोई उम्र नहीं लिखा हुआ है यानि 20 साल होना चाहिए जो करते परिशां बैटने के लिए तो ऐसे करके आपका अगर क्लियार्टी रहेगा तो फिर कौनों दिक्कत नहीं होगा एक्जाम में खेल जाएगा तो इसका एंसर हो जाएगा सब्सक्राइब करते हैं करने के बाद रिस को मैनेजमेंट करते हैं तो बहुत सारे तरीका का इस्क्रमाल करते हैं उसको होता है उसमें से सब्सक्राइब कर रहे हैं तो कितना उसका प्रभाव हो सकता है कितना ज्यादा वह उसको कम कर सकता है है तो यहां पर सब्सक्राइब का होता है सब्सक्राइब करते हैं इसके बाद अच्छे से पढ़ना पड़ेगा इसको इग्णॉर नहीं कर सकते हैं आज की जमाना चली आते हैं अगला कोश्चन है दो प्लाश्टिंग डीप होल ड्रृलइंग और ब्लास्टिंग कें ईगल बोला गया है कि अब्लास्टिंग नेंध्ड प्लास्टिंग करते हैं कितना मिटर से ज्यादा होना चाहिए तो आपको पता ही वहागा इसका प्लिया है कि टो इसका एंसर का एंसर आप कमेंट सेक्शन में भाइगा कि 11 यह हमने किया टेक्निकल पॉर्चन का कुछ अब आते हैं नॉन टेक्निकल का मद्यपर्देश का कोल इंडिया का यह सब कुछ पूछा हुआ है बाकी है तो 20 नंबर का उसमें भारत वाला भी पूछा हुआ है वट हम आते हैं फिलाल अभी यह सब पूर्शन पे तो कोश्चन है मतलब 36 जब बन रहा था तो कितना नंबर पे 36 बना ठीक है अलग लग लग स्टेट से बनता चला गया तो रैंकिंग क्या च्टिस गड़ का अकॉर्डिंग तो देर इस्टाब्लिसमेंट बतेगेगा 24 रैंक है 25 रैंक है 26 रैंक है 37 तो इसका जो सही एंसर होगा वह हो जाएग एडिकेशन ग líneaum चले अगला कॉशंटर्ण की अगला कुर्ष्ण बेस्ट नंगवजटी मेlee93 ऑफिसियल ट्रासियस गरी पूंदेल में तो उसका सही अंसर होगा यानि कि 36 गड़ हिंदी इसका सही लेंगवज हो जाएगा अगला कोश्चन है इन विच फिल्ड तुलसी सम्मान इस गीवन बाई मध्य परदेश गवर्मेंट मध्य परदेश की जो सरकार है वो एक अवार्ड देती है उस अवार्ड का नाम है तुलसी सम्मान यह किस छेत्र में दिया जाता है ऐसा वार्ड वाला कोशन तो फाइश सब पुछे गाई पुछेगा चाहे भारत का पुछे चाहे चाहे श्टेट का पुछे पर्टिकुलर मंध्य परदेश का यहाँ पुछे आपको पड़ना ही पढ़ेगा गूगल मारहीयेगा एक एक संजीत में या लोक कला लोक कला में दिया जाता है आपका संवान है तो थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो आपको पसट चल जाएगा तो काली दास किस से संबंदित थे काली दास साहित से संबंदित थे यानि कि लिट्रेचर से संबंदित तो इसका एंसर हो जाएगा option बड़ी लिट्रेचर अगला कोशन है से सीसियल इस प्रोड्यूसिंग एराउं डेश पर्सेंट यहां पर होना चाहिए वहाँ कुछ दॉन मैं इसको देख लूँगा यार इसको देख लूँगा ठीक है चली इस कोशन को मैं रहने देता हूं थोड़ा सा और यह संट्रल गवर्मेंट की पहली तो यह आप सकते हैं कि यह सरकारी कंपनी बहरत का पहला कंपनी भारत का पहला कूल माइनिंग कंपनी त्यक्यां यह का रानी गंज के रानी गंज में बिसिकली इस्टाब्लिस किया गया था तो उस जगह पे टैगोर अंसन्स नाम का एक कमपाणी मनाया गया था जो सस्टेनिस ग्रांट एटली और जॉन समनर नाम के दो रिसर्चर हुआ करते थे अंग्रेज बिटीसर उन्होंने पता किया था कि हां इसके अंदर बहुत कोईला है और फिर उसके योगदान से यहां पर जो उस टाइम के राजा थे टैगोर राजा हुआ करते थे उनका नाम तो यहां पर खूला था टैगोर कि यह रविंद्नाट टैगोर वाला टैगोर नहीं है क्योंकि रविंद्नाट टैगोर से बहुत पहले आयते 1774 में खुला था वाइंस में अगर हिस्ट्री अप इंडिया जानना है इस्ट्री अपडोल इंडिया यह माइनिंग तो आप मेरा ब्लैक डामड चैनल पर ही चलिए आते हैं अगला कुशन पर एंथ्रसाइट कोल इस फाउंडेट एंथ्रसाइट कोल इन में से कहां मिलता है जम्मु कस्मीर में पंजाब में ज्यारखण में तमिल नाडु में तो आपको पता है अगर तो बहुत अच्छी वात है नहीं है तो आप जान लिजे जम्मु कश्मीर वाले रिजन में अंत्रा साइट कोय लब पाया जाता है चालिय में से सबसे ज्यादा भारत को ज्यादा नहीं से सबसे जड़ाधा धीप पहली बार फार डेम्प के साथ साथ एक्सपोर्ट का उसके बाद जो गीडी कोलियरी जो है बहुत ही पुराना कोलियरी है इसका साथ दो या तीन सिम अलग लग चलता है और इसमें भी काफी अच्छा प्रोडक्शन रहा है चीना कोरी को लिए विस्ट पंगाल में पड़ता ह है और यह भारत का सबसे डीपेश्ट कोल माईंस में से एक है यह चीना कोरी कोलियरी और शुदामडी कोल यडी बहुत फुराना कोल माईंस है यह साप्ट संग के लिए फेमस है और इसमें जो आपका साथ बना हुआ है उसका रेडियस बहुत ज्यादा है इसका च्रक्राइबर प्रोजेक्ट को सबसे बड़ा परोजेक्ट प्रोजेक्ट सबसे बड़ा है स्सुन्ज मुझे पढ़ते हैं कहां इसल में डिपिका जो है वह आपका यह दोनों परवाला है यह दोनों पढ़ता है कठार आपका पढ़ता है सीचील में इसमें कोईला लाल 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 कलता है जला-जला वात अगला कोश्चन पर इन विच सेशन इन देशन दो हजार बास तैस विच अप्ड़ फॉलिंग स्टेट मैक्सिमम कोल प्रोड़क्शन एस्टेट है जोना चीए छोड़ थोड़ा मोड़ा बातों को अब इग्णॉर किया किजिए और कोश्चन टेस्ट में में फोकुस रखिए स्पैलिंग मिस्टेक है ग्रामेटिकल मिस्टेक है सब पे ध्यान मत दीजिएगा इन विच इन दा करके इसका कमेंट कर दोंगा ठीक है आप कमेंट करके बताएगा कि कोश्चन नंबर हंड्रीट का एंसर क्या होगा आप खोजो गुगल मारो जो करना करो लेकिन इसका एंसर बताओ भाई कि 2022-23 में जो प्रोड़क्शन हुआ है उसमें कौन सा ऐसा स्टेट है जिसका सबसे और है अब मैं इसको सब्मिट करता हों झितना कोस में सब्मिट किया हूँ बागी दो च्होडा हूं ठीक है इसको सब्मिट करते साथ ही juice सब्मिट हो रहा हैई इव इड़ियों सब्मिट कर लिए अधी ऑप्कॉशन मेरा यह सत्यात्या है ओविसी偌 रखेट है करना देखिए इसका कौन सा कौन सा ऑपना को पता एंसर का आपको बता हका तो आसे करें आपको पुरा एटिटेल मों बता देगा चले इसके बाद यहां चाहें तो रीटेक टेस्ट कर सकते हैं रीटेक टेस्ट का कितनी बार option है रीटेक टेस्ट का unlimited option एक बार में आप 10,999 बार टेस्ट दे सकते हैं मैं लिख दे रहा हूं एक पर्टिकुलर दिन में एक दिन में एक टेस्ट को 10,999 बार आप दे सकते हैं इससे ज़्यादा अगर आप देना चाहते हैं तो मुझे मैसेज कीजिएगा मैं आपको फिर से वोटल अफिन कर दूंगा अगर आप इतना एक टेस्ट को दे सकते हैं तो यह आपके उपर भाई साथ ठीक है अगर आप टेस्ट सीरीज लेना चाहते ह हैं और साथी साथ सेसेल का पूरा कोर्स लेना चाहते हैं तो आपको इसी में पूरा मिल जाएगा ठीक है आपके लिए स्पेशल आफर में लेक्ट आया हूँ that first कि पूरा का पूरा देखिए आपर डिस्कुषण ग्रूप भी बहुत सारा है बच्चे डिस्कस करते हैं के चाहँ को डाला हुआ है पूरा का पूरा पूर सम्सांट आपको मिल जाएगा ठीक है ए मटी वॉल्यूम वान ए-टू-??? सब्सक्राइब कर देता है तो यह सब सब चीजों को आप बहुत ही डीटेल में अगर देखेंगे कि चलिए लर्न नुमर में कर देता हूं लोड नुमर पर कि छिए मार है आचले स्पाप सब्सक्राइन पीडिया पूछा जाता है खो मिल जाएगा इसके बाद माइन्स रूल मिल जाएगा आपको माइन्स एक्ट तो मिली जाएगा इसके बाद बहुत सारा टेस्ट आपको मिल जाएगा जो सेपरेट वीडियो लेक्चर आपको मिल जाएगा इसके बाद जेनरल सेप्टी वाला कुछ वीडियो लेक्चर आपको मिल जाएगा इस सब का सब वीडियो लेक्चर भी आपको मिल जाएगा अब यह हम अपने लिख दे रहा हूँ अगर आप सरीप S.E.C.L. तक लेना चाहते हैं S.E.C.L. लिख जान तक लेना चाहते हैं तो इसके लिए आफर है 6.59 रुपिया मात्र प्राइस है अगर आप कोल इंडिया का प्रिप्रेशन कर रहे हैं और आप चाहते हैं थोड़ा सा लंबा टाइम तक त्यारी करें तो इसके लिए आपका जो फी है मात्र बारस उरुपिया है इसमें आपको वीडियो लेक्षर टेस्सरी सब मिल जाएगा साथी साथ जो अपडेट होते रहेगा लगातार में वीडियो देते रहोंगा लग लग जाम आएगा तो अलग लग आपको टेस्ट मिलेगा यह भी आप ले सकते हैं कोल इंडिया प्रिप्रेशन के लिए तो उसके लिए भी आप वाट्सप नंबर 6200670155 मैं आपको आगे का इंफोर्मेशन वहीं देखूंगा तो मिलते हैं अगले किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ अब तक के लिए कीप वाचिंग कीप सपोर्टिंग तिल झाल जाहिए